हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ashu में। सो स्टूडेंट्स, इस वाली वीडियो में हम बात करने वाले हैं मॉलिक्यूलर क्लॉक के बारे में। रेट ऑफ इवोल्यूशन कैसे निकाला जाता है वो पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि यहाँ पे वो क्वेश्चन में डाटा देखकर पूछ लिया जाता है कि इस रेट ऑफ इवोल्यूशन क्या है and K A upon K S ratio क्या है, इससे क्या पता चलता है, वो इतना है, वो छोटी सी इस वाली वीडियो में हम बात करेंगे। सो मॉलिक्यूलर क्लॉक के क्या होता है सबसे पहले वो पूछ लिया जाता है कि सो मॉलिक्यूलर क्लॉक क्या होता है कि हम मॉलिक्यूलर लेवल पे है वो कुछ चीज़ें हम देखकर, जैसे कि एमिनो एसिड होता है ऑर्गेनिज्म में हमारे अंदर प्रोटीन जिससे बनते हैं, ओके, एंड न्यूक्लियोटाइड जो कि जैसे कि डी एन ए में न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं ए जी टी सी, ठीक है। सो उनके अकॉर्डिंग उनको देखकर उनके अंदर क्या चेंजेस आया है उनके अकॉर्डिंग हम है वो अगर देखते हैं कि एंसेस्टर और डिसेंडेंट के बीच का रिलेशन और कितना टाइम हुआ है एंसेस्टर और डिसेंडेंट के बीच का, और टाइम निकालने का हम हम इन मॉलिक्यूलर सब्सटेंस है वो ट्राई करते हैं, तो उसको ही हम बोलते हैं मॉलिक्यूलर क्लॉक, ठीक है। सो सीक्वेंस जैसे कि एमिनो एसिड में कितना चेंजेस आया है या फिर न्यूक्लियोटाइड में जैसे कि कैसे चेंजेस आया है, उससे हम मॉलिक्यूलर क्लॉक बोलते हैं। जैसे कि हम रेट ऑफ इवोल्यूशन हम देखते हैं, सो उसमें क्या हम देखते हैं, रेट ऑफ इवोल्यूशन हम कैसे निकालते हैं, हम जैसे कि कोई भी स्पीसीज का हम सीक्वेंस ले लेंगे, ठीक है, जीनोम का, वहाँ पे वो हम कंपेयर करेंगे दो, because हम दो स्पीसीज का कंपेयर कर रहे हैं, एंसेस्टर और डिसेंडेंट का, दोनों का हम ले लेंगे जीनोम, हम देखेंगे न्यूक्लियोटाइड में कितने न्यूक्लियोटाइड का है वो सब्सटीट्यूशन हम हमें मतलब डिफरेंस देखने को मिल रहा है। जैसे कि ये A G T C T T A, यहाँ पे हम कंपेयर करेंगे, जैसे कि इसका डिसेंडेंट स्पीसीज है ये इस, इस प्रकार से है वो आ रहा है, ठीक है, एंड यहाँ पे है, ठीक है, ये ए स्पीसीज है एंड ये बी स्पीसीज है। अब इसमें जैसे कि जो डिफरेंस यानी सब्सटीट्यूशन, जैसे यहाँ पे यहाँ पे सी की जगह यहाँ पे इसमें जी का सब्सटीट्यूशन हो गया न्यूक्लियोटाइड का, यहाँ पे टी की जगह सी का हो गया, ठीक है, यहाँ पे टी की जगह ए का हो गया। सो यहाँ पे इस इसमें हम देख लेंगे कि तीन न्यूक्लियोटाइड में है वो सब्सटीट्यूशन है, अमाउंट हम देख लेंगे कितना है वो डिफरेंस है, मतलब सब्सटीट्यूशन का अमाउंट हम देखेंगे, उसको बोलेंगे हम डी। इसका फॉर्मूला होता है रेट ऑफ इवोल्यूशन का D upon two T, okay. यहाँ पे टी हो जाएगा कि टाइम कितना है वो उनके बीच का टाइम डिस्टेंस क्या है, मतलब कितने मिलियन ईयर एगो का डिफरेंस है, ठीक है। इससे हम रे, हमें है वो रेट ऑफ इवोल्यूशन का पता लगता है, ठीक है। इससे है वो डायरेक्ट है वो क्वेश्चन में डी का वैल्यू दे दिया जाएगा, कितना अमाउंट है वो सब्सटीट्यूशन है, और टाइम का वैल्यू दे दिया जाएगा और रेट ऑफ इवोल्यूशन का पूछेगा। आगे हम एग्जाम्पल भी देखेंगे। एंड सो एंड एक आता है के के ए एंड के एस का रेशो, उसके अकॉर्डिंग है वो क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जाता है कि के ए अपॉन के एस का वैल्यू एक से ज़्यादा है तो बताओ क्या होगा, पॉजिटिव सिलेक्शन, मतलब इस प्रकार से वो आगे है वो ऑप्शन दे देंगे, ठीक है। सो ये क्या है वो हम देखते हैं, ठीक है। सो के ए होता है नॉन सिनोनिमस सब्सटीट्यूशन, ओके। जैसे कि नॉन सिनोनिमस मीन्स जैसे कि वेलिन का है वो जो कोड कर रहा था उसके अंदर कुछ इस प्रकार का है वो म्यूटेशन होगा कि वो उसका जो वेलिन का जैसे है वो एलानिन में है वो कन्वर्ट कर देगा, ठीक है, उसका नेचर है वो चेंज कर देगा, ठीक है। सो एमिनो एसिड का नेचर ही है वो चेंज कर देगा, वेलिन से एलानिन में है वो कन्वर्ट कर रहा है। सो इस इसलिए उसको K A means non synonymous substitution कितने हैं, ठीक है। और के एस मीन्स होता है सिनोनिमस सब्सटीट्यूशन कितने हुए, जैसे कि वेलिन का वेलिन में ही कन्वर्ट हुआ है, जैसे कि, ठीक है, जैसे कि मान लो फॉर एग्जांपल मुझे आइडिया नहीं है कोडोन का, अभी मैं देख के बता रहा हूँ रुको। अब जैसे कि कोई आ, ज, कोई कोडोन है जी यू ए, ठीक है, ये वेलिन को कोड कर रहा है एंड इसी के साथ ए, इस ए के न्यूक्लियोटाइड में कुछ है वो सब्सटीट्यूशन हो गया और ये बन गया जी यू जी बन गया, ठीक है। यहाँ पे ट्रांजिशन सब ट्रांजिशन म्यूटेशन हो गया, मान लो जी यू ए से जी यू जी बन गया, ठीक है, ए से जी में कन्वर्ट हो गया, प्यूरिन का प्यूरिन में ही है वो कन्वर्जन है वो हुआ है। सो यहाँ पे इससे है वो वेलिन, ये भी वेलिन को कोड करता है, ये कोडोन भी वेलिन को ही कोड कर रहा है। यहाँ पे है वो इनका नेचर है वो चेंज नहीं हुआ, सेम एमिनो एसिड जब रहता है उसको बोलते हैं synonymous, okay. So synonymous substitution ये हो जाएगा, K S means, S means synonymous, okay, A means non synonymous substitution. अब इसका जो रेशो होता है, ठीक है, नॉन सिनोनिमस एंड सिनोनिमस जो सब्सटीट्यूशन हम कंपेयर करके देख लेते हैं कि भाई यहाँ पे है वो टोटल है वो ट्वेंटी म्यूटेशन हुई है, जिसमें से यहाँ पे हमें सोलह म्यूटेशन है वो नॉन सिनोनिमस थे, ओके, एंड फोर म्यूटेशन है वो सब्सटीट्यूशन है वो सिनोनिमस थे। सो उसका रेशो अगर है वो यहाँ पे वो पूछ लिया जाता है कि उनका रेशो है ना के ए अपॉन के एस का रेशो अगर एक से ज़्यादा आता है तब यहाँ पे है वो पॉजिटिव और डार्विनियन सिलेक्शन है वो होता है, ठीक है, ड्राइविंग सिलेक्शन, ड्राइविंग जो चेंज होता है, डार्विन डार्विनियन जो सिलेक्शन होता है पॉजिटिव सिलेक्शन वो माना जाता है। K A ratio K K A ratio K S का वैल्यू अगर एक से ज़्यादा हो तो, अगर के ए रेशो के एस का वैल्यू एक से कम हो, ठीक है, एक से कम हो तो वो होता है स्टेबिलाईजेशन सिलेक्शन, ठीक है।
और के ए रेशो के एस का वैल्यू अगर एक के बराबर है, मतलब सिनोनिमस एंड नॉन सिनोनिमस जो म्यूटेशन है वो कब होता है आप भी बताओ। देखो जब ये न्यूट्रल सिलेक्शन होगा तभी होगा, ठीक है। यहाँ पे neutral natural sorry neutral selection, okay neutral selection. So यहाँ पे एक अगर उनका के और के एस का रेशो एक होगा तो यहाँ पे न्यूट्रल सिलेक्शन होगा। अब ऐसा होता क्यों है, ठीक है। अब के ए रेशो के एस का वैल्यू एक से ज़्यादा होता है तो वो पॉजिटिव सिलेक्शन ही क्यों होता है, इसके पीछे का कारण ये है क्योंकि के ए रेशो के एस का वैल्यू एक से ज़्यादा होने का मतलब क्या है कि के ए यहाँ पे ज़्यादा होगा तभी ये वैल्यू पॉसिबल होगी ना, के एस कम होगा, के ए ज़्यादा होगा इसका मतलब हम बोल रहे हैं कि नॉन सिनोनिमस सब्सटीट्यूशन ज़्यादा होगा तब यहाँ पे पॉजिटिव सिलेक्शन होगा। बिकॉज अब कोई भी जो इवोल्यूशन चलता आ रहा है हमारे बॉडी में भी कोई एमिनो एसिड कोई एंजाइम है वो प्रोटीन से बना होता है, मोस्टली एंजाइम प्रोटीन से बना होता है और प्रोटीन में एमिनो एमिनो एसिड होते हैं। सो उनमें अगर हमें कुछ अडेप्ट करना, कुछ नई चीज़ अडेप्ट करना है तो उस प्रोटीन के एमिनो एसिड में चेंजेस लाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अगर वो प्रोटीन सेम ही एमिनो एसिड से बना हुआ होगा सो वो प्रोटीन सेम ही प्रोटीन रहेगा, उसका कैरेक्टर भी सेम होगा और वो नए इन्वायरमेंट में अडेप्ट होने के लिए नहीं होगा, ठीक है। सो नए एनवायरनमेंट में अडेप्ट होने के लिए हमें अपने प्रोटीन के सीक्वेंस में चेंजेस लाना होगा। सो यहाँ पे प्रोटीन के सीक्वेंस में यहाँ पे चेंजेस आ रहा है नॉन सिनोनिमस सब्सटीट्यूशन से, बिकॉज ये ज़्यादा होगा तभी एक से ये वैल्यू ज़्यादा होगी इस रेशो की, तभी इसलिए हम बोलते हैं कि एक से ज़्यादा अगर वैल्यू होगी के ए रेशो के एस की तब यहाँ पे हमें पॉजिटिव सिलेक्शन डार्विनियन या ड्राइव ड्राइविंग सिलेक्शन हमें देखने को मिलेगा। एक से कम होगा तो हम यहाँ पे स्टेबलाइजेशन सिलेक्शन देखने को मिलेगा और एक के बराबर होगा तो न्यूट्रल सिलेक्शन देखने को मिलेगा। सो यहाँ पे एक क्वेश्चन है, आप पीछे रेट ऑफ इवोल्यूशन के relative A and B common ancestor है and about nine, nine into ten to power six million year ago से यहाँ पे है वो इनका टाइम दे दिया है और rate of divergent per base pair is zero point zero zero fifteen. यहाँ पे रेट हमें दे दिया है सवाल में ही, अब ज़रूरी नहीं हो हमें रेट, रेट ऑफ इवोल्यूशन निकालने को ही बोले हर क्वेश्चन में। सो यहाँ पे रेट दे दिया है पहले से ही कि इतने रेट से इवोल्यूशन है, इवोल्यूशन दे दिया है zero point zero zero fifteen पर बेस यहाँ पे डाइवर्जेंट है वो दे दिया है। And what is the proportion of base pair that differ between the two species. अब दो स्पीसीज के बीच में क्या प्रोपोर्शन में है वो बेस पेयर में डिफरेंस होगा, जो बेस पेयर में डिफरेंस होगा उसे ही तो हम डी बोल रहे थे, ओके। सो कितना सब्सटीट्यूशन, सब्सटीट्यूशन है वो हुआ है वो हम डी से डिनोट कर रहे थे ऊपर आर बराबर okay D upon two T formula में, ठीक है।
ओके, सो यहाँ पे है वो आर बराबर डी अपॉन टू टी में हमें है वो आर दे दिया है, rate of evolution दे दिया है, डी निकालने के लिए बोल रहा है, हमें टी दिया हुआ है। तो यहाँ पे है वो D is equal to R multiply by two T से हम कर देंगे। आर हमें दिया हुआ है एंड टी हमें दिया हुआ है। सो यहाँ पे सिंपली कैलकुलेशन से डी का वैल्यू आ जाएगा zero point zero two five. Okay, so इतना था इस वाली वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और इसके रिलेटिव इवोल्यूशन के रिलेटिव csirnet के लिए हम क्वेश्चन भी जल्दी ही क्वेश्चन हम करेंगे। ओके, क्वेश्चन करेंगे। एंड ये क्या आ गया, सो इसके रिलेटिव हम इवोल्यूशन के लिए क्वेश्चन भी हम जल्दी हम वो करेंगे। और एक दिसंबर से हम और बाकी जो सब्जेक्ट है वो उसके लिए वो क्वेश्चन सीरीज हम लाएंगे, बिकॉज एग्ज़ाम है वो नज़दीक आ गया है। Okay, bye bye.